तो guys CUET 2023 का रिज़ल्ट तो आ चुका है गाइस। तो अभी यूनिवर्सिटीज़ पे अप्लाई कैसे करें, तो गाइस इसी वीडियो पे मैं ऐसे चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लेकर आया हूँ जिससे कि आपको प्रॉब्लम हो सकती है यूनिवर्सिटी पे अप्लाई करने के लिए। गाइस गाइस इसी चैनल पे हमने ये बात भी डिस्कस किया है कि अच्छे अच्छे यूनिवर्सिटीज़ का जैसे डी यू, बी एच यू, इन सब का कट ऑफ क्या होना चाहिए गाइस, तो यानी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होगा। तो उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे शेयर कर दिया है गाइस, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं गाइस कि दिल्ली यूनिवर्सिटी का नॉर्थ कैंपस का कट ऑफ क्या होगा, फिर साउथ कैंपस का कट ऑफ क्या होगा, फिर ऑफ कैंपस का कट ऑफ क्या होगा। तो मैंने अच्छे से डिस्कस किया है गाइस। अभी इस वीडियो पे हम ये डिस्कस करेंगे कि चार ऐसे प्रॉब्लम हो सकता है यूनिवर्सिटीज़ पे अप्लाई करने के लिए। तो गाइस आप लोग को जो CUET का स्कोर मिल गया है तो उससे अभी यूनिवर्सिटीज़ पे आप अप्लाई कर सकते हो गाइस। तो यहाँ पे पहली बात आती है कि फर्स्ट पॉइंट जो all universities open admission portal. देखिए गाइस, लगभग सभी यूनिवर्सिटीज़ ने अपना एडमिशन पोर्टल तो ओपन कर दिया ही होगा। एक दो यूनिवर्सिटी जिसने अपना पोर्टल ओपन नहीं किया है वो भी बहुत जल्दी ओपन कर देगी। तो यूनिवर्सिटीज़ पे जब पोर्टल ओपन कर दिया जाएगा तो उससे आप अप्लाई कर सकते हो गाइस। तो आप लॉगिन कर लीजिए, फिर अप्लाई कीजिए। फिर आप ये जो सेकंड पॉइंट है पोर्टल में रजिस्ट्रेशन प्रॉब्लम, तो यहाँ पे गाइस एक प्रॉब्लम हो सकता है। तो आपने जब CUET का फॉर्म मतलब फिलअप किया था ना, जो N T A CUET का फॉर्म फिलअप किया था, तो उस पर आपने कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ का ही नाम मतलब फिलअप किया था कि मैं इस इस यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ना चाहूँगा, है या नहीं। तो आप सिर्फ उसी यूनिवर्सिटीज़ पे आप अप्लाई कर सकते हो गाइस। जैसे कि सोच लीजिए आपने दिल्ली यूनिवर्सिटी अप्लाई किया था, फिर आपने बी एच यू अप्लाई किया, लेकिन आपने सपोज मतलब महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी आपने अप्लाई नहीं किया, तो आप महाराष्ट्र यूनिवर्सिटी का वेबसाइट पे जाके आप CUET का स्कोर लेके आप अप्लाई नहीं कर सकते गाइस। ऐसे मतलब प्रॉब्लम आता है गाइस। तो ये पहला और दूसरा हो गया गाइस। तो अभी देखते हैं तीसरा और चौथा प्रॉब्लम। तो गाइस तीसरा जो है मार्क्स ऑब्टेन करोगे। तो गाइस आप जो यूनिवर्सिटी पोर्टल पे आप एडमिशन के लिए अप्लाई करोगे तो वहाँ पे आप मार्क्स को देना पड़ेगा, लेकिन मतलब जो तो मार्क्स नहीं देना पड़ेगा। आपने जब आपने जब अपना CUET का फॉर्म फिलअप किया था ना गाइस, तो आपने तभी देखा था कि मैं अगर सपोज दिल्ली यूनिवर्सिटी पे पॉल साइंस मेजर लेके मैं पढ़ना चाहता हूँ, तो पॉल साइंस पढ़ने के लिए किन किन सब्जेक्ट का एग्ज़ाम देना ज़रूरी है और उन एग्ज़ाम के जो स्कोर मिलेगा उस स्कोर को आप फिलअप करना पड़ेगा गाइस। तो तो देखिए गाइस, सिर्फ उसी मार्क ऑब्टेन करके आप मतलब फिलअप करना पड़ेगा। तो ये हो गया तीसरा प्रॉब्लम। तो अभी आता है गाइस चौथा प्रॉब्लम। देखिए गाइस इस पे आपका मतलब कन्फ्यूजन हो सकता है, मैं आपको ये चौथा पॉइंट में आपको अच्छे तरह से समझा दूंगा। देखिए गाइस जो है subject combination problem, तो गाइस आप जब एक यूनिवर्सिटी पे अप्लाई करोगे ना, तो उस अप्लाई करने से आप मतलब कुछ वो जो कॉम्बिनेशन होता है subject combination उसी को ही ले सकते हैं। तो मैं आपको एग्जांपल वो करके दिखाता हूँ। आप अगर CUET का वेबसाइट पे जाए ना, देखिए गाइस, ऐसे आप मतलब गूगल पे आप ऐसे सर्च कर दीजिए CUET, तो यहाँ पे जो आता है CUET समर्थ, तो वहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए गाइस। तो वहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो थ्री जो है ना, ये जो तीन जो बार है, तो वहाँ पे आप सिलेक्ट कर दीजिए। तो अभी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो यूनिवर्सिटीज़ है ना, यूनिवर्सिटीज़ पे आप सिलेक्ट कर दीजिए। तो ये सिलेक्ट करने के बाद आप सपोज बी एच यू पे एडमिशन लेना चाहते हो, हाँ, और आपने CUET के फॉर्म पे भी अपने बी एच यू का फॉर्म फिलअप किया था, तो यहाँ पे आप क्लिक करिए बी एच यू। तो यहाँ पे जो आप अब चले जाते हो ना, तो गाइस यहाँ पे लिखा है कि प्रोग्राम्स क्या क्या है, तो आप ये प्रोग्राम्स देख लीजिए। तो उसके बाद आपका नीचे पे यहाँ पे गाइस आप, आप लोग मतलब subject combination देख सकते हो गाइस। यहाँ जो आप, आप ऐसे नीचे जाते रहिएगा तो यहाँ पे गाइस सारा अपना subject combination आप देख सकते हो गाइस। तो इन्हीं सब्जेक्ट मतलब कॉम्बिनेशन को लेके ही आप मतलब पढ़ सकते हो। तो आप जैसे देख रहे हो गाइस यहाँ पे बहुत कुछ है, तो आप मतलब इन्हीं subject combination पे ही मतलब पढ़ सकते हो। और गाइस इस पोर्टल पे आप मतलब लॉगिन करके देख सकते हैं अपना जो मतलब जो भी पासवर्ड और यूज़र नेम होगा, तो उससे आप लॉगिन करके देखिए और आपको मतलब मालूम चलेगा कि मतलब अगर आप पॉल साइंस पे पढ़ना चाहते हो या फिर आप अगर एम एस सी मैथ्स पढ़ना चाहते हो, सॉरी अगर बी एस सी मैथ्स पढ़ना चाहते हो, तो मैथ्स लेने के लिए आपको कौन कौन सा subject combination लेना पड़ेगा गाइस, एम एस सी हो या फिर जो भी हो बी एस सी हो, तो आप गाइस वो मतलब लॉगिन करके आप देख सकते हो गाइस। और ऐसे ही आप आ, अपना यूनिवर्सिटी पे अप्लाई करिए। फिर मैं आशा करता हूँ कि आपको अच्छा अच्छा आपको कॉलेज मिल जाएगा। और इस वीडियो पे हम इंग्लिश को अच्छी तरह से सिखाते हैं गाइस। इंग्लिश तो सभी एग्जाम्स के लिए ही इंपॉर्टेंट होता है, तो आप इस, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए गाइस।